Hello my friends, welcome back to the channel ASHISH SIR. आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं मैथ्स टू के Geometric Construction के बारे में। 10th standard CET के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जनरली इस चैप्टर से रिलेटेड एक मार्क का कोई क्वेश्चन अब तक तो किसी, अ, क्वेश्चन, अ, स्पेसिफिकली पूछा नहीं गया है, ना ही क-, कभी वन मार्क के क्वेश्चंस में आपको जिक्र किया गया होगा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के तौर पर नॉर्मल पेपर पैटर्न के टाइम पर भी। तो सीईटी में नॉर्मली चांसेस इस चैप्टर के बहुत ही कम होते हैं, लेकिन अगर क्वेश्चन पूछे भी जाए तो किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं उसके हम लोगों को यहाँ पर आइडिया होना जरूरी है। इसलिए हम लोग इस चैप्टर की शुरुआत करने वाले हैं और इसमें कोई इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं, क्योंकि इसमें जो क्वेश्चंस होंगे, क्वेश्चन का लेवल होगा वो बहुत सिंपल होगा एज पर Geometric Construction के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो प्लीज मेक श्योर कि आप वीडियो को एंड तक देखें ताकि आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलेगा और आप अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिए क्योंकि इस तरीके का बेनिफिट उनको भी मिलना चाहिए। चलिए हम लोग शुरू करते हैं। क्या दिया है क्या देखिए, आपको यहाँ पर क्या आ गया कि आपको triangle element is similar to triangle X Y Z, similar कहा गया है जी sir ji, and L M is, uh, upon X Y is equal to three upon five. Okay sir, values दिया है, तो आपसे क्या एक्सपेक्ट कर रहा है, then आपको क्या बताना है कि कौन सा ट्रायंगल बड़ा है। My dear सबसे पहले आप समझो, अगर आपको कह रहा है कि L M upon X Y is equal to three by five, तो आपके दिमाग में कुछ चीजें पहला आ जाना जरूरी है। सर कौन सी बात है? सर ये वैल्यू छोटा है जी सर, तो ये हंड्रेड एंड वन परसेंट ये स्मॉलर ट्रायंगल होगा, और ये वैल्यू बड़ी है तो हंड्रेड एंड वन परसेंट ये बिगर वाला ट्रायंगल होगा, हायर वाला ट्रायंगल होगा, बिगर होगा। तो हमें क्या बोला, L M N is a bigger, तो ऑब्वियसली सर ये स्मॉलर है तो ये तो ऑप्शन हो ही नहीं सकता जी sir. X Y Z is a bigger, sir X Y का वैल्यू बड़ा है तो ऑब्वियसली हायर है, तो ये आंसर हो सकता है। बोथ द ट्रायंगल्स इक्वल, ये भी नहीं हो सकता, कैन not be decide, ये भी, यानी यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन क्या है, X Y Z is a bigger. आपको जनरली क्वेश्चन पूछा जाए कि कौन सा ट्रायंगल बड़ा है कौन सा ट्रायंगल छोटा है। सेम अगर हम लोग यहाँ पर प-, पहुँचे एल डी एफ और के जी एम की तरफ, तो यहाँ पर देखिए ई एफ छोटा है ये बड़ा है, तो ये स्मॉलर हो गया और ये बिगर वाला हो गया, ठीक है। अब मेरे को पता है डी एफ स्मॉलर हो गया और ये बिगर हो गया, बट क्वेश्चन क्या बोलता है, D F is a bigger, तो सर ये पॉसिबल ही नहीं है। और बी क्या बोलता है, के G M is a bigger, तो सर बी ही वाला आंसर होने वाला है। उसके बाद triangle ABC similar to triangle D F, AC का वैल्यू सेवन एंड ई एफ का वैल्यू सेवन अपॉन फोर, यानी आपको यहाँ पर रेशियो दिया है, ये जो दिया होता है ये आपका एक ट्रायंगल का रेशियो दिया होता है, ठीक है। Then Angle BAC and angle EDF. My dear एक चीज याद रखो, जब हम दो ट्रायंगल की बात करते हैं, ठीक है, जब हम दो ट्रायंगल की बात करते हैं दोनों ट्रायंगल आपस में क्या एक दूसरे के कॉन्ग्रेंट है, ठीक है, एक दूसरे के सिमिलर है। तो जब मैं कॉन्ग्रेंट कहता हूं तो दोनों ट्राई दोनों एंगल्स यानी करस्पॉन्डिंग एंगल की बात कर रहे हैं। जब सिमिलर कहता तो उनके करस्पॉन्डिंग एंगल्स की बात कर रहे हैं। तो इनके जो करस्पॉन्डिंग एंगल्स है, ठीक है, मैं my dear मैं क्या कह रहा हूं समझ में आ रहा है? मैं इनके क्या बोल रहा करस्पॉन्डिंग एंगल की बातें कर रहा हूं। तो इनकी जो करस्पॉन्डिंग एंगल है वो भी क्या हो गए सर, इक्वल हो गए। तो my dear अगर मैं इसका एंगल ऊपर रखता हूं और इसका एंगल नीचे, मान लो ऊपर थर्टी है नीचे भी थर्टी है, तो कैंसिल होकर आंसर क्या आने वाला है, वन। वन मतलब वन अपॉन वन। तो जब भी आप एंगल वाला कोई क्वेश्चन देखो तो वहां पर आंसर क्या आने वाला है, वन अपॉन वन, because दोनों के दोनों ट्रायंगल के एंगल जो होते हैं वो क्या होते हैं, कॉन्ग्रेंट होते हैं। Next question, tangent drawn from a point P on the circle is perpendicular to. अब यहां पर है, अब मैं क्या कर रहा हूं, यहां पर एक सर्कल, यहाँ पे टेंजेंट ड्रॉ किया है, अब ये परपेंडिकुलर क्रिएट कर रहा है, बट सर ये परपेंडिकुलर कहां पर क्रिएट कर रहा है जरा ये तो बता दीजिए my dear, ये परपेंडिकुलर कहां पर क्रिएट कर रहा है? तो जैसा कि आप सभी को दिख रहा है पी ओ ओ पी, क्या यहाँ पर ओ पी दिया है? नहीं। तो क्या यहाँ पर पी सी दिया है? यस सर। तो इसका मतलब डायमीटर पर, यानी ऐसा कह सकते हैं, मान लो आपका जो टेंजेंट है वो परपेंडिकुलर है किस पर, आपके डायामीटर पर, ठीक है। टेंजेंट का नाम तो दिया नहीं, बट टेंजेंट का टचिंग पॉइंट दिया है। टचिंग पॉइंट क्या है, पी, और डायमीटर का अपने को नाम दिया है that is PC या सीपी। तो ये डायमीटर के ऊपर क्या हो गया, परपेंडिकुलर हो गया। सर ये परपेंडिकुलर मतलब क्या होता है my dear? Perpendicular मतलब होता है it it creates, it creates, ठीक है, angle of 90 degree, it creates an angle of 90 degree. Next question, number of tangent that can be drawn to a circle. अब बताओ मुझे एक अपने एक सर्कल से कितने टेंजेंट्स को ड्रॉ किया जा सकता है। एग्जाम्पल के लिए समझो ये मेरा सर्कल हो गया, एक टेंजेंट यहाँ हो गया, एक टेंजेंट यहाँ हो गया, एक टेंजेंट मेरा यहाँ से हो सकता है, एक टेंजेंट मेरा यहाँ से हो सकता है, एक टेंजेंट मेरा यहाँ से हो सकता है। तो इसका मतलब कितने भी हो सकते हैं, इसको बोलेंगे इन्फानाइट। क्या बोलेंगे बेटा? इन्फानाइट। कोई दिक्कत नहीं सर। उसके बाद same triangle ABC similar to triangle X Y Z, ratio दिया गया है, बट ये रेशियो के बाद हमको यहाँ पर एंगल्स बोला है। तो मैंने आपको कुछ क्लियरली अभी बताया कि आपको साइड का रेशियो दिया है बट आपको एंगल निकालने बोला तो हमेशा आंसर क्या आएगा, one by one, one by one मतलब वन, वन अपॉन वन देगा तो भी वो करेक्ट है, वन देगा तो भी वो करेक्ट होगा, ठीक है। बेसिकली ऐसे टाइप के क्वेश्चंस जनरली Geometric Construction में नहीं पूछा थे, लेकिन पूछा गया तो ऐसे टाइप के क्वेश्चंस ही आपको 21 सेट बाकी सब जगह पर देखने के लिए मिलेंगे।
S T U and X Y Z that is, अब मुझे तुम लोग बताओ कि कौन सा बड़ा है। Sir T U is bigger और 3 इज स्मॉलर, तो टी यू एस टी यू में आता है तो एस टी यू इज बिगर, तो ये वाला करेक्ट आंसर है, कोई दिक्कत नहीं। अब X Y Z similar to P Q R, तो हमें बताना है कि ये क्या कॉन्ग्रेंट है, तो चेक करो एक्स वाई और पी क्यू। तो सर आपने बताया था सिमिलर वाले जितने भी क्वेश्चन है ना, वहां पर हम साइड को अपॉन में लिखते हैं, यानी साइड को हम किस में लिखते हैं, रेशियो में लिखते हैं। तो इसका मतलब सवाल ये पैदा ही नहीं होता कि एक्स वाई और पी क्यू हम लोग कॉन्ग्रेंट लिखे, ये कंग्रुएंसी में लिखा जाता है। कहाँ पे लिखा जाता है, कंग्रुएंसी ऑफ अ ट्रायंगल में लिखा जाता है। एंगल वाई और एंगल क्यू होना चाहिए, बट यहाँ पर एंगल वाई और आर है, तो ये दोनों तो cancel. Y Z Q R, sir ये भी कैंसिल बिकॉज ये साइड है, तो साइड का रेशियो दिया जाना चाहिए। ये साइड है तो साइड को किस में लिखा जाना चाहिए, दोनों में, ये दोनों को रेशियो में लिखना चाहिए। जेड आर, जेड और आर, यस सर ये चलेगा क्योंकि first angle X Y Z congruent to congruent to congruent to P Q R, तो ये जेड और आर कॉन्ग्रेंट हो गया, तो इसका मतलब option D will be the correct option. Next देखो, सेम आपको रेशियो दिया है साइड का, बट आपको निकालने बोला है एंगल, तो आंसर क्या आएगा, वन बाय वन, दिख रहा है, यस सर। A B C X Y Z, ये 7 is bigger and X Y is smaller, तो सर ए बी वाला part that is A B C is a bigger, तो ये वाला आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाने वाला है। आई होप आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। नॉर्मली Geometric Construction बहुत ही छोटा चैप्टर है, आपने भी देखा होगा कंस्ट्रक्शन करते समय 4.1, 4.2 बहुत ही छोटे चैप्टर्स है, इसके अंदर एमसीक्यूज भी नहीं पूछे जाते हैं। आपने प्रॉब्लम सेट पे भी देखा गया रहा कि 2 या 3 क्वेश्चन ही आपको दिए गए हैं। तो यहाँ पर आपको मोस्ट प्रोबेबल किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं उसका एक ओवरव्यू मैंने यहाँ पर देने की कोशिश की है। तो मेक श्योर कि आपको ये सारी चीजें कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। पसंद आता है तो लाइक करो दोस्तों, मैं जरूर शेयर कीजिए। इसी तरीके की वीडियो के लिए चैनल पे बने रहे। मिलता हूँ मैं आपको अगले वीडियो में एक और नए लेक्चर वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।